शहबाज शरीफ ने बड़ी लंबी लंबी छोड़ दी। और शहबाज शरीफ ने क्या छोड़ी? शहबाज शरीफ ने ये बोला, साहब हम भारत के साथ दोस्ताना ताल्लुकात चाहते हैं, हम चाहते हैं कि भारत और pakistan की जो रिलेशनशिप है वो बिल्कुल ठीक हो जाए, हम दोस्त बन जाएं, ब्ला ब्ला ब्ला, और हम ये करते हैं वो करते हैं, दुनिया भर की चीज़ें उसने अपनी बात बोली। ठीक है, अब पाकिस्तानी लीडरशिप ये तो दोगली है और इन्होंने वही ड्रामा वही नैरेटिव बेचा है अपने लोगों को। अब पाकिस्तानी लोग जो है ना वो भी यही बात सुन सुन के उनकी भी सोच दोगली हो गई। ठीक है ना। अब मैं एक्सपोज करूंगा अगले पांच मिनट में ये पूरे pakistan का ड्रामा। लेकिन अरिंदम बागची जो कि स्पोक्स पर्सन है ministry of external affairs government of India के, उन्होंने एक बात साफ बोल दी कि यार देखो सुनो, ताल्लुकात भारत हर एक अच्छे हर एक मुल्क से अच्छे चाहता है, वो नेबरिंग कंट्री हो उससे तो अच्छे ताल्लुकात चाहता है भारत, इंक्लूडिंग pakistan, लेकिन it has to be an environment free of terror. ये नहीं हो सकता कि आप दहशतगर्द भेज रहे हैं, ये नहीं हो सकता कि आप you know आतंकवादी भेज रहे हैं, वो भारतवासियों का खून बहा रहे हैं और आप कह रहे हैं साहब हमें तो दोस्ती करनी है, हम तो क्रिकेट खेलेंगे, हमें तो बॉलीवुड की फिल्मों में गाना गाना है, हमें तो बॉलीवुड की फिल्मों में एक्टिंग करनी, ये सब नहीं हो सकता। इसलिए भारत ने ताला लगा दिया। अब मैं आपको बताता हूं एक दो और बातें। <clears throat> Issue ये है ना कि pakistan सिर्फ चाहता है, ये मैं कई बार बोल चुका हूं आप लोगों को, मैं दोबारा रिपीट करता हूं आज, pakistan सिर्फ चाहता है, pakistan का हाथ सिर्फ ऐसा रहता है, Pakistan hand is always like this कि मुझे कुछ दे दो, मुझे कुछ दे दो, प्लीज मुझे कुछ दे दो, अल्लाह के वास्ते कुछ दे दो, कुछ तो दो यार, कुछ तो दो, मैं ऐसा खाली हाथ नहीं जाऊंगा, तुम्हारे घर आया हूं मैं खाली हाथ नहीं जाऊंगा। ये pakistan का एक नैरेटिव रहा है डे वन से, जब से ये मुल्क पैदा हुआ है ना तब से यही काम करता चला आया है। अब मैं आपको दोस्तों छोटा सा एक एग्जाम्पल देता हूं। भारत को व्यापार करना है अफगानिस्तान के साथ और सेंट्रल एशिया के साथ, या फिर भारत को कुछ राहत की जो चीज़ें होती हैं ना, खाने पीने की चीज़ें, कंबल, दवाइयाँ, वो अफगानिस्तान भेजनी है। बीच में पड़ता है pakistan, pakistan अलाउ नहीं करता, pakistan कहता है नहीं हम आपको ये करने नहीं देंगे, we will not allow you to do this. क्यों नहीं करने दोगे? तो pakistan खुद अलाउ नहीं करता अपनी ज़मीन इस्तेमाल करने के लिए भारत को कि भारत ट्रेड कर ले, क्योंकि pakistan के थ्रू जाना पड़ता है। लेकिन जब pakistan की ज़रूरत पड़ती है तो फिर pakistan जीप लपलपाते हुए, पूंछ हिलाते हुए, वैगिंग इट्स टेल, भारत के यार ये कर दो, यार ये कर दो, यार। तो इसको एक तरफा चाहिए, क्योंकि इसको एक तरफा मिला है शुरू से। ये पाकिस्तानियों की क्यों ऐसी आदत हो गई? और पाकिस्तानी आवाम की तो एक बात है, इनके जो लीडर हैं इनकी हराम का खाने की आदत कहां से पड़ गई? ये डे वन से इस मुल्क के हराम के खाने की आदत है। आवाम की बात नहीं कर रहा मैं, मैं इनके जो अशराफियां हैं ये हराम का खाते हैं सब कुछ, और इनको डे वन से आदत पड़ी है। अमेरिका से पैसा ले लो, है ना। इन्होंने पहले पता है क्या, इन्होंने अमेरिका को कैसे डराया कि देखो हम तो सोवियत रूस के करीब हो जाएंगे, हमें पैसा दे दो। तो अमेरिका ने बोला चलो चलो, पैसे पैसे थे अमेरिका के पास, अमेरिका ने दे दिए, यही चाहिए था pakistan को। तो pakistan ने पैसे भी ले लिए उससे भाई, अमेरिका से झूठ बोल के। फिर अमेरिका और चाइना के बीच में इन्होंने मीटिंग कराई, उसके पैसे खा गए ये। फिर सिएटो सेंटो, यानी कि ये यहां से पैसे पकड़े, यहां से, जैसे एक बिचौलिया होता है ना, दलाल, आपने देखा होगा, आजकल तो कम हो गए लोग बहुत ज़्यादा, लेकिन आप एक ज़माने में सरकारी ऑफिस में होते थे बहुत, है ना, कि जो या फिर ब्लैक के टिकट आपने बचपन में देखा, आजकल तो मल्टीप्लेक्स हो गए तो ब्लैक के टिकट का सवाल नहीं है, लेकिन आपने एक ज़माने में देखा होगा क्या दो का बीस, दो का बीस, दो। ये pakistan का काम है, ये pakistan का काम है दोस्तों, आपको समझना पड़ेगा। तो एनीवे भारत ने तो उनको सीधी सीधी बात कर दी है कि बॉस देखो, लेट्स बी वेरी क्लियर, ठीक है, तुम्हें ये सब चार पांच चीजें करनी पड़ेंगी, उसके बाद हम बातचीत कर सकते हैं, उसके बिना हम बातचीत तुमसे नहीं करेंगे। और ये भीख मांगना बंद करो यार, अच्छा नहीं लगता। तुम एक मुल्क हो, क्यों हर समय हाथ फैलाए सबके सामने घूमते रहते हो कि अल्लाह के वास्ते कुछ दे दे बाबा, ये गलत है। अच्छा दोस्तों, मॉर्गन स्टैनली बहुत बड़ा एक फाइनेंशियल पावर हाउस है, लोग जानते हैं। ये कल इसकी रिपोर्ट आई थी कि मॉर्गन स्टैनली ने जो ये रेटिंग देता है ना देशों को, अलग अलग देशों की रेटिंग्स होती हैं दोस्तों, और मॉर्गन स्टैनली आप उनकी वेबसाइट पे जाके देखिए, बड़ा ज़बरदस्त एक ऑर्गेनाइजेशन है मॉर्गन स्टैनली। उन्होंने बोला है कि India, Morgan Stanley has upgraded its view on India's market to overweight from equal weight. Overweight का वो मतलब नहीं है जो आपके पेट निकला हुआ है, नो नो नो, वो नहीं, इसका अच्छा मतलब है, बुरा मतलब नहीं है, है ना। ओवरवेट का मतलब है कि nation's reform and macro stability agenda supports a strong capex and profit outlook. यानी कि इसका ये कहने का मतलब है कि ने, जो नेशन में रिफॉर्म्स चल रहे हैं, जो सुधार चल रहे हैं, और मैक्रो स्टेबिलिटी यानी कि बड़े पैमाने पे जो स्टेबिलिटी चल रही है, जो स्थिरता है भारत में, कि ऐसा नहीं कि कुछ हो गया तो भारत डोल गया, कुछ हो गया तो भारत हिल गया, ना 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 ना, दुनिया भर में चल रहा है तो भारत में नॉर्मल चीजें चल रही हैं। रूस यूक्रेन की लड़ाई हुई तो ऐसा नहीं कि भारत में हाहाकार हो गया, भारत ने मैनेज करा। कोविड में बड़ी सारी प्रॉब्लम्स आई, बहुत लोगों की जानें गई, बड़ी मुश्किल आई, लेकिन भारत हिला नहीं, स्टेबल रहा। तो ये दो तीन बड़ी बड़ी चीजें जो वैश्विक स्तर पे हुई हैं, उसके बाद भारत की परफॉर्मेंस देख के मॉर्गन स्टैनली ने बोला है कि भारत का जो नेशंस रिफॉर्म और जो सुधार कर रहा है अपने कानूनों में और अपनी पॉलिसीज में, और मैक्रो स्टेबिलिटी एजेंडा है जो मैंने बोला स्थिरता, सपोर्ट्स अ स्ट्रॉन्ग केपेक्स, है ना, और प्रॉफिट आउटलुक। केपेक्स क्या होता है? जब आप किसी चीज को you know आप खर्चा करते हैं ना, लाइक ओपेक्स होता है ऑपरेशनल एक्सपेंडिचर, या फिर केपेक्स कैपिटल एक्सपेंडिचर होता है। जब कोई सामान खरीदने के लिए जो आप खर्चा करते हैं या आप कोई चीज लगाते हैं, आपने फैक्ट्री लगाई तो वो आपका केपेक्स है, राइट। आपने कोई मेट्रो डाली, आपने एयरपोर्ट बनाए, आपने शिपयार्ड्स बनाए, वो आपका केपेक्स एक्सपेंडिचर है। उसी प्रकार से कंपनी है, अगर मेरी कंपनी है और मैं कंपनी में वर्क स्टेशंस लगाता हूं एम्प्लॉयज़ के लिए या मैं उनके लिए लैपटॉप्स खरीदता हूं, तो ये केपेक्स एक्सपेंडिचर है। ओपेक्स उल्टा होता है, ओपेक्स वो होता है जो रेगुलर आपके पैसे जैसे तनख्वाह हो गई या you know जो जाते रहते हैं। केपेक्स एक बार होता है, राइट, ओपेक्स बार बार के खर्चे। तो केपेक्स जो वन टाइम मोटा पैसा लगाना है वो भारत में कैपेबिलिटी है, मॉर्गन स्टैनली ने बोला। मॉर्गन स्टैनली ने यह भी बोला है कि India's macro indicators remain resilient and the economy is on track to achieve the 6.2 GDP forecast. 6.2 का जीडीपी है वो फोरकास्ट भारत अचीव कर लेगा, मॉर्गन स्टैनली ने बोला है। लेकिन मॉर्गन स्टैनली ने एक और बोला है कि भाई साहब ये कहना चाह रहे हैं कि firm also cut its rating on Chinese stocks to equal weight. पहले चाइना का ओवरवेट था, अब चाइना इक्वल वेट पे आ गया है। क्यों? कहते हैं कि investors should capitalise on a rally spurred by government stimulus pledges to take profits. India is arguably at the start of a long wave boom. देखो, इंडिया ये कह रहा है कि इंडिया एक लंबी बूम वेव की शुरुआत में खड़ा है, अब इंडिया की बूम शुरू हो गई है। ये मॉर्गन स्टैनली कह रहा है कि भारत की जो बूम है, इकोनॉमिक बूम की बात कर रहा है, ये बूम शुरू हो गई है और चाइना की खत्म हो रही है। आप समझ रहे हैं, चाइना ने जितना दूध निकालना था चाइना ने निकाल लिया, अब चाइना इससे ज्यादा नहीं कर पाएगा, ऐसा मॉर्गन स्टैनली का मानना है।